बीना लक्ष के दौरते रहने से सिवाए धकान के और क्या हासिल हो सकता है सामगरी, संबंध और संपर्क ने हमें वास्तविक शान्ती, समाती और समता से दूर रखा है यदि वास्ताव में ये आनंद देने वाले होते तो हम कब के आनंदित हो चुके होते पर यदि आप अब तक उस शान्ती, प्रसन्ता और आनंद का अनुभव करने से वंचित हैं तो सच्ची आनंद की अनुभूती के लिए आचार्य देवेश, श्रीजिन प्यू सागर सुरिस्वर्जी महरा साप के अंतर स्फुर्णा से स्फुरित एक अदभूत उपकरम, श्री नम्यून साधना राजिस्थान की प्रसिद हड़ाते इस्थित, धर्मनगरी, शिक्षानगरी कोटा में 10 नवंबर 2022, गुरुवार को विधी विधान पुर्वग श्री नम्यून साधना प्रदान की जाएगी इसी अवसर पर साधना हेतु, एक साधना किट भी व्रदान की जाएगी जिसमें महाचमतकारी, महाप्रभावी, नम्यून यंद्र, स्वर्ण कलर की माला साधना विधी पुस्तक, वासक्षेप, धूप, मोरपिंच्छी आधी रहेगा साधक की वय मरियादा अठारा वर्ष से अधिक रखी गई है सब्त व्यशन का सर्वता त्याग अनिवारी रहेगा सब्त व्यशन के अंतरगत, जुआ, चोरी, मांस, मदीरा, परिस्त्रिगरमन, वैश्यगरमन, शिकार खिलना आधी का त्याग होना सरूरी है पाप ताप संताप से परांगमख होकर पवित्रता प्राप्त करने श्री नम्यून साधना अचारश्री के श्रेमुक से ग्रहन कर प्रति दिन साधना शुद्ध पवित्र इस्थान पर बैठ कर करना है प्रति दिन 27 मिनिट में यह साधना संपन्न की जा सकती है आधी व्याधी उपाधी से विमुक होकर समाधी प्राप्त करने श्री नम्यून साधना से जुणने 10 नवंबर 2022 को दानबाडी दादाबाडी अवश्य पधारे अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें